नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। 10 बजे के इस खास बुलेटिन में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। तो चलिए बिना देर किए सीधे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। इजरायल से भारत लौटे पहले जत्थे में महिलाओं, बुजुर्गों और बच्चों को मिलाकर कुल 212 लोग भारत पहुंचे हैं। इन लोगों ने दिल्ली पहुंचते ही भारत सरकार को धन्यवाद दिया। इजरायल हमास युद्ध के बीच भारत के चर्चित ऑपरेशन अजय के तहत इजरायल में फंसे भारतीय नागरिकों को लेकर पहली चार्टर फ्लाइट शुक्रवार को नई दिल्ली पहुंची। रिपोर्ट्स के मुताबिक यात्रियों का चयन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर किया गया था। वंदे भारत एक्सप्रेस को अगले साल की शुरुआत से लंबी दूरी की यात्रा के लिए तैयार किया जा रहा है। इसकी अधिकतम स्पीड 200 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। इसे तमाम सुख सुविधाओं से लैस किया जा रहा है, जो कि आपकी यात्रा को आरामदेह बना सकता है। रेल मंत्रालय के अधिकारियों के मुताबिक फरवरी 2019 में दिल्ली और वाराणसी के बीच पहली वंदे भारत के उद्घाटन के बाद से इस ट्रेन के डिजाइन और इंटीरियर में नियमित रूप से सुधार किया गया है। स्लीपर सुविधाओं वाली वंदे भारत एक्सप्रेस में राजधानी एक्सप्रेस जैसी ट्रेनों की जगह लेने की क्षमता है। इधर बिहार के बक्सर जिले में 11 अक्टूबर बुधवार की रात हुए ट्रेन हादसे को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। Delhi Kamakhya north east express के सभी डिब्बों के बेपटरी होने की संभावित वजह पटरियों में खामी थी। सूत्रों के मुताबिक प्रारंभिक जांच रिपोर्ट के हवाले से यह जानकारी दी गई है। रेलवे के छह अधिकारियों द्वारा हस्ताक्षरित रिपोर्ट में कहा गया, ऐसा प्रतीत होता है कि पटरी में खामी की वजह से ट्रेन बेपटरी हो गई। आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे और बिहार सरकार में पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव को पटना की एक अदालत ने घरेलू हिंसा का दोषी माना है और एक महीने का अल्टीमेटम दिया है। तेज प्रताप और ऐश्वर्या तलाक मामले में कोर्ट ने आदेश दिया है कि ऐश्वर्या के रहने की व्यवस्था, घर का किराया, बिजली का बिल समेत सभी खर्चों को तेज प्रताप यादव ही उठाएंगे। साथ ही किसी तरह की घरेलू हिंसा नहीं करने का भी आदेश दिया है। अब इस मामले की अगली सुनवाई 31 अक्टूबर को होगी।
बढ़ते हैं अगले खबर की ओर, जहां बिहार के बीएड पास अभ्यर्थियों को क्लास एक से पांच में शामिल करने की मांग को लेकर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। इसे लेकर शीर्ष अदालत में एक रिट याचिका दायर की गई है। जस्टिस ए एस बोपन्ना और एम सुंदरेश की बेंच में इस मामले में सुनवाई करेगी। इधर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज कैबिनेट की अहम बैठक बुलाई है। एक सप्ताह में ये दूसरी बैठक है। यह बैठक शुक्रवार सुबह साढ़े दस बजे पर पुराने सचिवालय के कैबिनेट सभागार में शुरू होगी। वहीं नवरात्रि से पहले यह कैबिनेट बैठक काफी महत्वपूर्ण मानी जा रही है। अगली खबर jharkhand से है, जहां जमीन घोटाला मामले में मुख्यमंत्री hemantsoren को ईडी की तरफ से भेजे गए समन के खिलाफ आज हाईकोर्ट में सुनवाई होगी। ईडी की कार्रवाई को चुनौती देते हुए हाईकोर्ट में 22 सितंबर को याचिका दायर की थी। मुख्यमंत्री hemantsoren को ईडी अब तक 5 बार समन भेज चुका है। ईडी के समन का जवाब देते हुए मुख्यमंत्री hemantsoren ने एक चिट्ठी लिखकर बताया था कि यह मामला अब कोर्ट में है, हाईकोर्ट का निर्देश आने तक इंतजार करें। इधर प्रसिद्ध सिद्धपीठ रामगढ़ जिले के रजरप्पा मंदिर में शारदीय नवरात्र को लेकर तैयारी तेज है। फूलों से मंदिर को सजाने के लिए कोलकाता से कारीगर बुलाए गए हैं। मंदिर परिसर की सफाई की जा रही है, हवन कुंड भी साफ किया जा रहा है। दामोदर भैरवी नदी के संगम स्थल पर पहली बार गंगा आरती लगातार 9 दिनों तक की जाएगी। अब खबर खेल जगत से। भारत और पाकिस्तान के बीच शनिवार को अहमदाबाद में मैच खेला जाएगा। इस मुकाबले का फैंस को बेसब्री से इंतजार है। विश्व कप 2023 के 12वें मुकाबले से पहले जश्न का इंतजाम किया गया है। इसमें भारत के 3 बड़े आर्टिस्ट परफॉर्म करेंगे। बॉलीवुड की हिट मशीन कहे जाने वाले अरिजीत सिंह शो का हिस्सा होंगे। अरिजीत के साथ-साथ शंकर महादेवन और सुखविंदर सिंह भी परफॉर्म करेंगे। अब खबर मनोरंजन जगत से। करण जौहर की फिल्म कुछ कुछ होता है को रिलीज हुए 25 साल पूरे होने वाले हैं। 15 अक्टूबर को कुछ कुछ होता है की एनिवर्सरी है, जिसको लेकर फैंस के साथ मेकर्स भी काफी एक्साइटेड है। फिल्म के 25 साल पूरे होने के मौके पर करण जौहर ने फैंस के लिए मुंबई में 3 स्पेशल स्क्रीनिंग रखी है, जिसकी उन्होंने सोशल मीडिया पर अनाउंसमेंट कर दी है। बता दें कि कुछ कुछ होता है कि स्क्रीनिंग के टिकट्स सिर्फ 25 रुपए में बिके हैं।
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहे Darsh News के साथ।